देश के विकास में बहुत से सेक्टरों का महत्वपूर्ण भूमिका रहती है विकास के लिए। बहुत सारे ऐसे सेक्टर्स होते हैं जो अपने समय समय पर विकास के लिए हेल्प करते हैं देश के लिए। लेकिन एक जो सेक्टर है वो सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है और वो महत्वपूर्ण इसलिए है क्योंकि हमारे देश की जो जीडीपी है वो कहीं ना कहीं उसी सेक्टर से सबसे ज़्यादा देखने को मिलती है। वो सेक्टर है व्यापार मंडल। और अगर व्यापार मंडल नहीं होगा ना तो जो छोटे छोटे शहर हैं उनकी स्थिति बद से बदतर हो जाएगी। नमस्कार, आप देख रहे हैं MAHOBA NEWS BUNDELKHAND में आपके साथ हिमांक और कैमरे के पीछे है मेरे साथी आशीष अग्निहोत्री। आज हमारे साथ विशेष बातचीत के दौर में हमारे साथ मौजूद हैं भागीरथ नगायच, उद्योग व्यापार मंडल के जिला अध्यक्ष हैं और हाल में ही वो रेलवे झांसी रेल मंडल के सदस्य भी निर्वाचित हुए हैं। हमारे साथ मौजूद हैं भागीरथ नगायच जी, आपका बहुत बहुत स्वागत, अभिनंदन
धन्यवाद।
और रामनवमी की आपको हार्दिक शुभकामनाएँ।
आप सभी पत्रकार बंधुओं को भी, इस पूरी जो है जनता जनार्दन को, हमारे व्यापार बंधुओं को, पत्रकार भाइयों को, सभी लोगों को रामनवमी की बहुत बहुत हार्दिक बधाई, धन्यवाद।
भागीरथ जी, आप सबसे पहले शुरू करते हैं कि कैसे शुरू होता है आपके जो जीवन का सफ़र है और यहाँ तक रेलवे बोर्ड के आप झांसी रेल मंडल के सदस्य बनते हैं, वो कैसे सफ़र शुरू होता है आपका?
देखिए, ये सब चीज़ें तो अपनी कार्य शैली से होता है और जो जितनी मेहनत करता है उतना काम कर ले जाता है।
जी।
बचपन से संघर्ष करके और आज ये सब करते रहे, सामाजिक स्थितियों में भी साथ साथ काम करते रहे और उसी स्थान पे हमने कम से कम 25 साल तो व्यापार मंडल की सेवा की। 12 साल बराबर गल्ला व्यापार मंडल के अध्यक्ष रहे, इसके बाद चित्रकूट मंडल के उपाध्यक्ष रहे और दो साल से हम लगभग जिलाध्यक्ष बनाए गए हैं। तो ये तो अपने कार्यशैली के ऊपर है, उसके लिए बराबर काम किया, व्यापारियों का हित किया, व्यापारियों को ऐसे कार्यक्रम दिए जिससे जो है उनको ऐसा लगा कि ये व्यक्ति हमारे लिए, तो सब लोगों ने मिल के ये तो उसका चुनाव होता है, तो सब लोगों ने मिल के जिलाध्यक्ष बना दिया।
हम्म।
और आज जो है जे गवर्नमेंट ने जो भी देखा हो, जो भी सर्वे किया हो, उस आधार पे रेलवे बोर्ड का सदस्य बना दिया। तो ये कार्यशैली के ऊपर ही होता है और कार्य करना चाहिए, जितना भी आदमी से बने उतना करना भी चाहिए और वो करते रहते हैं। ये सब सामाजिक कार्य भी करते रहते हैं और व्यापारिक कार्य भी करते रहते हैं।
अभी आपने बात कही कि आप व्यापारियों के हितों की बात करते हैं और उनके हित के लिए हमेशा खड़े रहते हैं। आपने ऐसा इतने इस दौरान में इन 25 वर्षों में आप बोल रहे हैं व्यापार मंडल में लगातार लगे रहे हैं, तो कौन सा ऐसा हित का कार्य किया आपको जिसकी वजह से अब आप उद्योग व्यापार मंडल के जिलाध्यक्ष साथ में रेलवे बोर्ड के सदस्य भी निर्वाचित हुए?
देखिए, सन चौरासी में बीए कर किया था हमने। उसके बाद हमने फॉर्म भी भरे, सर्विस करनी चाहिए, सब सब इंस्पेक्टरी का फॉर्म भी भरा था और interview में जो है वो कैंसिल हो गई थी कुल मिला के परीक्षा देने के बाद। फिर व्यापार में लग गए और व्यापार जाते जाते अपना ऐसा लगा कि हमें व्यापार भी अच्छा है, व्यापार करना कोई बुरी चीज़ नहीं है, और ऐसा लग के हम व्यापार करने लगे। व्यापार करते करते हमारी कुछ ऐसी आदत रही शुरू से कि अगर किसी ने कोई गलत काम बोला तो उसके उससे हम जो है भिड़ जाते थे। ऐसे हमारे साथ में बहुत सारी घटनाएँ हुई जो आज गल्ला व्यापार मंडल के गल्ला व्यापारी जो पुराने लोग हैं वो आज बता सकते हैं इस बात को। एक समय ऐसा था गल्ला में जो है बहुत सारी लड़ाइयाँ भिड़ाइयाँ होती थी, चोरी चमारी, बदमाशी, लूटपाट, ये सब चीज़ों से भिड़ंत और छुटकारा पाए गए। एक चोर लहटा हुआ था हमारे यहाँ, तो बराबर जो है वो चोरी रोज करता था, तो उसको रात में हम लोगों ने कैसे पकड़ा था, वो रोज चोरी कर ले जाता, पता ना लगता था, और जो है पीछे से दीवार का फांद के अपने ले जाता था। तो हम लोगों ने दस लोगों ने बीस लोगों ने इकट्ठा होके उसको रात में पकड़ा, और कैसे पकड़ा, पट्टी में चारों तरफ करंट लगा के फैलाया उसमें तार, और तब उसको घेर घार के वो किया।
अच्छा।
तो ये रात दिन मेहनत के बाद जो स्थिति आती है, जब व्यापारियों को जो लगता है कि हाँ ये व्यापारी के हित में कुछ कर सकते हैं, तन मन धन से लगते हैं, मेहनत करते हैं। एक समय था कि उस समय जो है माननीय मुलायम सिंह जी मुख्यमंत्री हुआ करते थे, तो उस समय लूटपाट ज़्यादा होते थे, ये बात सत्य है। तो उस समय जो है इनकी व्यापारियों की सुरक्षा के लिए शस्त्र लाइसेंस भी बहुत बनवाए और बहुत बने। तो ऐसा नियम आया था कि माननीय जिलाध्यक्ष हमारे प्रकाश चंद जैन हुआ करते थे और मैं गल्ला व्यापार मंडल का अध्यक्ष था। हम लोगों की जो है संस्कृति पे शस्त्र लाइसेंस बन जाते थे। अब तो बड़ी टेढ़ी खीर हो गई। तो ये चीज़ें करते करते और यहाँ तक जो है ऐसी स्थिति आई, ऊपर वाले की कुछ कृपा रही कि कोई अपने हाथ से ऐसा गलत काम नहीं हुआ और न किया कि जिसमें हमारी कोई छवि खराब हो और कोई गलत काम कोई कह सके, कि उंगली उठा सके। तो वो सब चीज़ें देख के और निर्णय लिया जाता है, उसी निर्णय के अनुसार ये स्थिति पैदा हुई।
आपने अभी एक बात बोली कि आप कभी भी गलत चीज़ों को सपोर्ट नहीं करते थे। मैंने भी एक बार ऐसी बात सुनी कि पत्ते यहाँ पर बहुत खेले जाते हैं, यहाँ पर एक जुआ का बहुत बड़ा अड्डा हुआ करता था। लेकिन आपके कार्यकाल जब आप व्यापार मंडल के गल्ला व्यापार मंडल के अध्यक्ष थे, तो उस दौरान आपने बड़ा ही अंकुश लगा दिया था इनमें। कैसे आप इस इन चीज़ों को रोक पाए थे, रोकने की कोशिश कर पाए आप?
बिल्कुल आपने सही सुना और उस समय ताश बहुत खेले जाते थे।
हम्म।
हर दुकान के बाहर जब जैसी खाली हो जाते थे लेबर वर्क तो अपना बैठ के ताश खेलने लगते थे और फल लग जाते थे।
उसको फड़ बोलते थे, फड़ लगा देते। जी।
कभी कभी उसमें बाजी भी लगने लगती थी।
अच्छा।
तो हमने अंकुश ऐसे लगाया कि उसमें व्यापार मंडल के सारे पदाधिकारियों को बैठाल के, और सारे दुकानदारों को बैठाल के वार्तालाप की और उनको समझाया गया कि देखिए आपका समय भी नष्ट होता है और आप परेशान हो ये करते हैं और आपका हार जीत भी हो जाती है, इसमें नुकसान भी होता है और हमारे मंडी की छवि भी खराब होती है।
हम्म।
तो इस हिसाब से समझाए तो फिर वो माने और उसके आधार पे मैंने ये भी निर्णय लिया था कि एक हज़ार अगर कोई ताश खेलता हुआ मिलेगा तो उसको एक हज़ार रुपया जुर्माना तौर पे देना पड़ेगा जो संगठन में जमा किया जाएगा।
जमा की जाएगी राशि।
तो इस टाइप से उनको डरा के, धमका के, समझा के, उनको ला के, और वास्तव में ऐसा चार पाँच साल का समय ऐसा गुजरा है गल्ला मंडी में कि कोई ताश नहीं खेलता था। ये बात आज भी वहाँ के व्यापारी आपको बता देंगे, दूसरे लोगों से भी interview लेंगे। तो ये सब अपनी कार्यशैली से ही होता है, इसी को हम मानते हैं। भाई जो कोतवाल, जैसे आज मान लो शहर कोतवाल कोई आया, वो क्या स्थिति से चलता है, वर्तमान में देख रहे हैं कितनी चोरियाँ चमारी हो रही हैं, नहीं अंकुश लग रहा है।
हम्म।
एक बहुत एक मंजुल सैनी जी थी जो एसपी बन के आई थी, बदमाशों ने पलायन कर दिया था।
जी। बिल्कुल बिल्कुल।
तो ये अपनी अपनी कार्यशैली पे होता है।
जिला छोड़ कर दिया था, जिला छोड़ दिया था।
हाँ, जिला छोड़ के भग गए थे, पलायन कर दिया था। तो ये कार्यशैली होती है। तो हर चीज़ में कौन क्या सीट पे बैठा है वो सीट का महत्व होता है और आदमी का महत्व होता है कि वो उसकी सोच क्या है, वो क्या कर रहा है, उस हिसाब से जो है बात आगे बढ़ती है और उसके परिणाम मिलते हैं।
अभी आपने एक चोरी की बात भी बोली, तो बी- बीते कुछ दिनों से देखा जा रहा है काफ़ी महोबा ज़िले में चोरियाँ हो रही हैं। इस पर व्यापार मंडल किस तरीके के एक्शन लेने का सोच रहा है या एक्शन ले रहा है?
अभी जो चोरियाँ हुई हैं, हम लोगों ने पिछले महीने चुनाव के समय में बहुत विरोध किया था।
हम्म।
यहाँ तक कि सराफा हमारे अलंकार ज्वेलर्स की चोरी हो गई थी। सराफा बाजार दो दिन बराबर बंद रहा। इसके बाद उस दिन हम लोगों ने अनशन किया, वहाँ बैठे। तो उस समय दूसरा था, आप देखिए दस तारीख के बाद हम मिलते हैं और दस तारीख के बाद वादा भी किया था। माननीय जो है सिटी उन्होंने शहर के सीओ साहब ने वादा किया था, मैडम नहीं आ पाई थी, बाहर थी, तो उन्होंने वादा किया था कि एक महीने के अंदर हम चोरी खोल के बताएंगे।
सीओ साहब।
अब हम किसी दिन फिर जाते हैं और अगर चोरी चमारी नहीं रुकती तो हम लोगों के पास क्या आंदोलन करने के सिवा और है क्या। हम लोग आंदोलन करते हैं, प्रशासन को कोशिश करते हैं कि ये लोग राह पे आएँ और जनप्रतिनिधियों से और शासन प्रशासन से अपनी जो है बात रखते हैं और उसका कुछ ना कुछ तो परिणाम निकलता है। अब अगर ये इस स्थिति में ज़्यादा नई रुकावट आती है तो निश्चित ही एक बृहद आंदोलन होगा जो जिला लेवल पे नहीं, प्रदेश लेवल पे करो। अभी हमारी तेरह ता, सत्रह तारीख को, नहीं तेरह तारीख को लखनऊ में एक शपथ ग्रहण समारोह भी है, जो उत्तर प्रदेश के सारे जिलाध्यक्ष और सारे जगह के सब जिलों के पदाधिकारी और हमारे प्रदेश के अध्यक्ष और प्रदेश कार्यकारिणी वहाँ भाग लेगी। उसमें ये बात अभी दोबारा भी रखनी है और वो हम काम करेंगे। और अगर ये नहीं रुकती हैं चोरियाँ तो प्रदेश लेवल पर व्यापक हड़ताल करेंगे और व्यापक बंदी करेंगे। ऐसा हमारी योजना आगे के लिए बन रही है। तो इसलिए हम आपके माध्यम से प्रशासन से भी निवेदन करते हैं कि यहाँ पर जो चोरियाँ हुई हैं उनको खोला जाए और जो है इन पे रोक लगे। यही हमारा निवेदन है, व्यापारियों के हित में भी है और जनता के भी हित में है।
बिल्कुल, ये प्रशासन के ऊपर है कि वो किस तरीके से इस पे एक्शन लेगी। ये जो चोरी चकारियाँ लगातार महोबा ज़िले में काफ़ी दिनों से देखने को मिल रही हैं। जिलाध्यक्ष जी, आपसे एक और बात कि कोरोना काल के समय में चाहे वो कोई भी ज़िला रहा हो, प्रदेश का हो या देश का हो, वहाँ के व्यापार मंडल ने बड़ा ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है लोगों की सेवा करके, चाहे वो कैसी भी सेवा रही हो। आपके ज़िले के जो व्यापार मंडल हैं उसने किस तरीके से अपनी भूमिका भूमिका निभाई, किस तरीके से लोगों का दर्द बांटने की कोशिश करी?
देखिए, आप लोग तो देखने वाले हैं, कोरोना काल में यहाँ बहुत सारे जनप्रतिनिधि भी पता नहीं था कि कहाँ चले गए, लेकिन व्यापार मंडल के पदाधिकारी बराबर सेवाएँ देते रहे, हर काम में पैकेट बंटवाते रहे, खाना बंटवाते रहे और शासन प्रशासन को भी मदद करते रहे। इसके अलावा मास्क, सैनिटाइज ये वगैरह भी हम लोग जो है वो करते रहे और जहाँ कहीं भी कोई दिक्कत समझ में आई और जो हम लोगों के लायक कार्य हुआ वो किया है। हमारे छोटे बड़े सबने मिल के किया है। किसी ने जो है अंशदान और पैकेट बना के दिया और किसी ने जो है सेवा करके दिया, लेकिन व्यापार मंडल की सेवाएँ हमारी बहुत अच्छी रही हैं। आप लोग देखने वाले हैं, ये आपके जो है मीडिया में भी चर्चित रहा और आज भी जो है हम लोग सेवा कार्य के लिए तो लगे ही रहते हैं। आज हम एक महसूस करते हैं और ये सत्य बात है, जितनी धर्मशालाएँ हिंदुस्तान में बनी हैं या जितने प्याऊ लगते हैं या जितने भी धार्मिक अनुष्ठान होते हैं, इसमें सारी की सारी जो है व्यापारियों की भूमिकाएँ होती हैं। लेकिन अब व्यापारी एक शरीर में जैसे पैर है ना, तो खड़ा होता है आदमी पूरा उसी के ऊपर, लेकिन नीचे रहता है, वो दिखाई नहीं देता, दिखाई देता है चेहरा। तो उसी तरह व्यापारी की पैर जैसी पोजीशन है, वो पैर की तरह वो अपना सब पकड़े रहता है, उसमें खड़े रहते हैं, शरीर को होल्ड किए रहता है, लेकिन वो जो है दिखता चेहरा है, तो वो चेहरा तो प्रशासन और शासन होता है, वही दिखता है।
पूरे शरीर को दिखता नहीं है।
और व्यापार मंडल तो सेवा कार्य में लगा रहता है और कर रहा है।
आपको क्या लगता है कि राजनीति में व्यापारियों का कितना एक अंश होना चाहिए, कितना उनको वहाँ पर सहभागिता होनी चाहिए उनकी?
देखिए, अभी हमारे मथुरा के एक अधिवेशन हुआ था जो प्रदेश का, उसमें ये बात भी रखी गई थी, हमारे प्रदेश कार्यकारिणी ने भी ये पा, पास किया था प्रपोजल कि हमारी अगर प्रशासन में और सत्ता में सहभागिता नहीं होगी तो हमारी कोई बात सुनने वाला नहीं है। हम जनप्रतिनिधियों से बराबर परामर्श करके और कहते हैं तो वो उतनी गहराई से उतने उससे वो बात नहीं कहते हैं व्यापारियों की, क्योंकि अब जो भी सोचते हों वो अपने वोट बैंक का ध्यान रखते हुए काम करते हैं। अगर कोई शासन प्रशासन में जैसे अभी शिक्षित के हिसाब से भी एक विधायक चुना जाता और एमएलसी अभी जो है इस टाइप से भी चुने जाते, हम चाहते हैं कि एक एमएलसी व्यापारियों के उससे भी चुना जाए कि जो रजिस्टर्ड व्यापारी हैं, जो लाखों करोड़ों रुपए टैक्स देते हैं, उनके बीच से कोई व्यापारी प्रतिनिधित्व को वहाँ भेजा जाए कि जो है वो भी अपनी बात रख सकें और व्यापारियों के हित में सोच सकें। इसके अलावा पार्टियाँ तो अपने स्तर से चुनाव लड़ती हैं और व्यापारियों को अगर वो टिकट दे, व्यापारी वैसे सहभागिता करता है थोड़ा बहुत और लेकिन पीछे से रहता है, वो सामने अपनी पार्टी बना के तो चुनाव लड़ता नहीं है, लेकिन सहभागिता उसकी रहती है। लेकिन पार्टियाँ इतना ध्यान नहीं देती हैं उनको, जनप्रतिनिधियों को ऐसा बड़े जो पदाधिकारी होते हैं उनको करना चाहिए कि व्यापारियों को हम कुछ टिकट वितरण में टिकट का ध्यान दें और उनको भी लोक विधानसभा में पहुंचाएं, लोकसभा में पहुंचाएं तो अच्छा ही होगा, उससे व्यापारियों का भी भला होगा। और व्यापारियों की जो समस्याएं हैं, जो बहुत सारी विसंगतियां हैं, आज आप देखिए पन्नी पे प्रतिबंध लगाया हुआ है, लेकिन कौन सी पन्नी पे लगाया है? जो पन्नी हम सामान लेके घर जाते हैं। जबकि आप एक सर्वे करा लीजिए, एक किसी भी गली में दो किलोमीटर की पन्नियाँ बनवा लीजिए और उस पन्नियों को देखिए कि छोटी-छोटी जो पन्नियाँ हैं वो गुटके की और तुम्हारे नमकीन की या अन्य चीज़ों की ये पन्नियाँ मिलेंगी और उसमें वो पन्नी, उसमें प्रतिबंध नहीं है, ये पन्नियों में प्रतिबंध नहीं है। पन्नी में कौन सी प्रतिबंध है कि जो सामान घर लेके जाते हैं, सारे यहाँ के जो है जनप्रतिनिधि और सारे यहाँ के अधिकारी उन पन्नियों का प्रयोग करते हैं, लेकिन पन्नी में प्रतिबंध है और पन्नी के नाम पर व्यापारियों का उत्पीड़न किया जाता है। तो ऐसी समस्याएँ, गंभीर समस्या, मैंने मुख्य सचिव यहाँ तिवारी जी आया थे, आए थे चूँकि अपने लोकल महोबा के, मैंने उनसे भी ये बात रखी थी कि उन्होंने कहा हम प्रयास करेंगे, और इसके बाद ईश्वर की कृपा हुई कि उनका ट्रांसफ़र हो गया, दिल्ली चले गए।
क्या बोला उन्होंने?
अब हम कोशिश करेंगे कि एक बार दिल्ली भी उनसे मिलें, कहें, लेकिन कोई देखिए क्या है, गंभीरता से किसी बात को जब ही लेता है प्रशासन। मैंने देखा है सत्ता शासन कि जब उनके उसमें उसमें वोट बैंक का फर्क होता है और ये व्यापारी ऐसा है कि वो नुकसान नफ़ा झेलते हुए भी और भाजपा को ही सपोर्ट करता है नब्बे परसेंट, और इसके बाद भी ध्यान नहीं देते सत्ता शासन। तो हम चाहेंगे, आशा रखते हैं कि जो है व्यापारियों के ऊपर ध्यान दिया जाए।
आपने अभी एक बात कही थी जनप्रतिनिधि को आप टारगेट कर रहे थे। कौन जनप्रतिनिधि को टारगेट कर रहे हैं? आपकी कोविड के टाइम पे जनप्रतिनिधियों को तो देखा है, किसको टारगेट कर रहे हैं आप?
देखिए, ये कोई कहने सुनने की बात नहीं है। आप बताइए कि कौन कौन जनप्रतिनिधि दिखाई दिए, अब फिर मैं ये बात सामने आ जाएगी। मैं किसका नाम बता दूँ? आप बताइए ना कि कौन कौन जनप्रतिनिधि कोरोना काल में काम करते दिखाई दिए, आप बताइए इसको, बोलिए।
खैर वो बात अब जी।
नहीं, वो बात नहीं, आप जो है हमसे कह रहे हैं, आप बताइए ना कि कौन कौन, आप इतनी बड़ी मीडिया लिए बैठे हैं और इतने बड़ा दुनिया है, तो आप आप लोग खुद ये उजागर हो जाती है ये बात।
हम्म। हम्म।
तो ये कहने की बात नहीं, अब हम किसी को एक को क्या कह दें, और जो कोई हमारे दुश्मन थोड़ी है, सब हमारे भाई बंधु है।
खैर अभी तक हमने आपसे व्यापारियों के हित के बारे में को लेकर के बातें करी, काफ़ी बातें हुई, विस्तार से बात हुई। अब बात करते हैं रेलवे को लेकर के, क्योंकि अभी आप जस्ट रिसेंटली मंडल रेल परामर्शदात्री समिति उत्तर मध्य रेलवे के सदस्य नियुक्त हुए हैं।
जी जी।
तो यहाँ पर आप किस तरीके का सोच रहे हैं कि नेटवर्क को बढ़ाया जाए? रेलवे नेटवर्क को बढ़ाना इसलिए ज़रूरी है कि देश के विकास में या किसी भी सेक्टर, किसी भी जगह के विकास के लिए ट्रांसपोर्टेशन एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। तो रेलवे का जो जो यहाँ पर इंटरलिंकिंग है वो बहुत अच्छी नहीं है, देखी जा रही है काफ़ी बीते समय से। तो आप किस तरीके का उसका स्ट्रेटजी बना रहे हैं?
देखिए, अभी एक हफ्ते भी नहीं हुआ जब हमारा ये नियुक्ति हुई है, लेकिन हमारे दिमाग में ये खाका बनना शुरू हो गया है।
हम्म।
आज सबसे प्रथम हमारी प्राथमिकता तो इस बात को लेके है, जो खजुराहो से कानपुर की रेल बंद पड़ी है उसको शीघ्रातिशीघ्र हम बात करेंगे और चालू हो, क्योंकि यहाँ घाटमपुर के पास इतना बड़ा जाम लगता है कि अगर कोई कार से भी जाता है तो उसको भी चार घंटे छः घंटे का जो है जाम में दो घंटा चार घंटा फंसा रहा है, और बसों भी देर लगता है।
हम्म।
तो ट्रेन से कम से कम इन चीज़ों से तो निजात मिलेगी और उसमें खर्चा भी कम आता है, आदमी जो है सुकून से पहुँच जाता है। और इसके अलावा जो भी यहाँ जैसे एक ये बात चल रही है, शायद पास भी हो गया है रेलवे का, जो यहाँ से वो जाएगी तो वो बाया खुरंड बांदा नहीं जाएगी वो गाड़ी, यहाँ से खैराट से और घूम के सीधी वो लिंक जोड़ी जा रही है, ये है। इसके अलावा जो भी अभी एक दो लोगों ने हमसे कहा कि कोटा के लिए कोई ट्रेन नहीं है, होना चाहिए, क्योंकि इस क्षेत्र के बहुत सारे बच्चे कोटा पढ़ने जाते हैं। अभी तक कोटा में तो पढ़ाई अढ़ाई का माहौल, चूँकि कोरोना लगा रहा तो पढ़ाई का माहौल पूरे देश में बड़ा डिस्टर्ब हो गया था और बच्चों का वास्तव में बहुत नुकसान हुआ है पढ़ाई लिखाई के मामले में। तो ये सब बना के और कोशिश करेंगे कि अधिक से अधिक सुविधा हो। वैसे अपना इलाका तो रेलवे लाइन सिंगल थी यहाँ, और बहुत पिछड़ा, पिछड़ी लाइन थी, पिछड़ा इलाका भी है। तो अब जो है शायद डबल लाइन भी हो रही है और आगे देखते रहेंगे, जो परामर्श आएंगे सब लोगों से संपर्क करके ये बात में जो भी जो भी ज़्यादा अच्छी होगा अपनी समितियां बना के कोशिश करेंगे कि उसके ज़्यादा से ज़्यादा अच्छे प्रपोजल जाएं और हमारे क्षेत्रीय वासियों को सबको अधिक से अधिक रेलवे की सुविधा हो, इस पे हम फोकस करेंगे और ध्यान रखेंगे।
तो ये थे हमारे साथ उद्योग व्यापार मंडल के जिला अध्यक्ष भागीरथ नगायच, जिन्होंने सबसे महत्वपूर्ण बात कही है कि अगर व्यापारियों के हित की बात नहीं सुनता है शासन प्रशासन तो वो बहुत ही जल्द ही इस पे अनशन करने वाले हैं, उनका जो व्यापार मंडल है। और साथ में अब व्यापार मंडल के लोगों की भी सहभागिता सबसे महत्वपूर्ण है लखनऊ में, दिल्ली में, क्योंकि ये बात जैसा अभी उन्होंने कहा भी कि देश के जीडीपी के लिए और विकास के लिए सबसे महत्वपूर्ण प्रोमिनेंट फैक्टर होते हैं वो लोग, व्यापारी। तो इसलिए अब देखना ये होगा कि आखिर अब पार्टियां इस पे ध्यान देती हैं कि नहीं देती हैं, व्यापारियों को प्रमोट करती हैं, व्यापारियों की बातों को सुनती हैं कि नहीं। तब तक के लिए आप स्वस्थ रहें, सुरक्षित रहें और जुड़े रहें MAHOBA NEWS BUNDELKHAND के साथ।